मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं, welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। मित्रों, ये चैनल आपका है, आपके लिए है, आप इसका मूल कारण है। तभी तो आपसे निवेदन करता हूं कि चैनल Kamal Nandlal को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएँ और शेयर ज़रूर करें। इतना शेयर करें ताकि उस व्यक्ति तक पहुंच पाए जिसको इसकी विशेषता से ज़रूरत हो। और शेयर करके पुण्य ज़रूर कमाएं, अपने जीवन में सुख समृद्धि सौभाग्य लाएं और दूसरे के जीवन से दुख दुर्भाग्य और दरिद्रता को मिटाएं। तो चलिए बात करेंगे Kamal Nandlal का राशिफल। रविवार 3 October 2021 आपका राशिफल। इस राशिफल में आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि के जीवन का हाल और साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय जो आपके लाइफ को सक्सेसफुल बनाए। पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे, lucky number, lucky colour, lucky direction बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास प्रॉब्लम को चुटकियों में दूर भगाए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं राशिफल की। सबसे पहले बात करेंगे पंचांग की। तो दिन है रविवार का, तारीख है 3 October 2021, अश्विन कृष्ण द्वादशी पर चंद्रमा सिंह राशि और मघा नक्षत्र में रहेंगे। लकी नंबर रहेगा 9, लकी कलर रहेगा ऑरेंज यानी कि नारंगी, लकी डायरेक्शन रहेगी दक्षिण। राहु काल रहेगा शाम को चार बजकर छत्तीस मिनट से लेकर शाम को छः बजकर पाँच मिनट तक। दिन का सबसे लकी मुहूर्त जो रहेगा वो रहेगा दोपहर को एक बजकर उनचालीस मिनट से लेकर शाम को तीन बजकर इकतीस मिनट तक। विशेष क्या है, द्वादशी का श्राद्ध है और मघा श्राद्ध भी है, बहुत ही विशेष। और मुदगर योग बन रहा है, एक ऐसा योग जिसमें गंभीर बीमारियों से मुक्ति पाई जा सकती है। तो हमारा जो स्पेशल उपाय होगा वो होगा गंभीर बीमारियों से मुक्ति पाने का स्पेशल उपाय, और उसे जानने के लिए राशिफल को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करेंगे। राशि नंबर 1 मेष यानी कि एरीज के साथ में। <clears throat> मेष राशि वालों, आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, पारिवारिक बुजुर्गों की बातों पर अमल करेंगे, पुराने दोस्तों के साथ मुलाकात होगी, दोस्तों से शुभ समाचार मिलेगा, छात्रों को कोई खुशखबरी मिलेगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, इच्छा अनुसार गुड़ का सेवन करें। बात करते हैं राशि नंबर 2 वृष यानी कि टॉरस की। वृष राशि वालों, आप निवेश से लाभ होने के योग हैं, वाद विवाद से दूर रहें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। अधिकारों का गलत इस्तेमाल करने से बचना होगा आपको। यात्रा से लाभ के योग हैं, कड़ी मेहनत से उन्नति के मार्ग खुलेंगे। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, किसी वृद्ध महिला को लाल कपड़ा दान करें।
बात करेंगे राशि नंबर तीन मिथुन यानी कि जेमिनाई की। मिथुन राशि वालों, प्रोफेशन में बदलाव के विचार आएंगे आपके मन में। आवेश में कोई भी फैसला ना लें, सलाह है आपके लिए। खर्चों में वृद्धि होगी, तनाव हावी रहेगा आप पर। जोखिम उठाने से बचें। छात्रों की पढ़ाई में अरुचि रहेगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, घर की पूर्व दिशा में दीपक जलाएं। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कर्क राशि वालों, कारोबारी यात्रा बहुत लाभकारी रहेगी। फंसा हुआ पैसा जो है वो आपको वापस मिलेगा। प्रोजेक्ट के लिए नई नए साझेदार आपको मिलेंगे। कोई बिजनेस प्रोजेक्ट है, पारिवारिक सदस्य की चिंता रहेगी, सेहत कुछ परेशानी करेगी आपके साथ में। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, बाएं हाथ की अनामिका उंगली पर रोली लगाएं। बात करेंगे पांचवीं राशि सिंह यानी कि लियो के। सिंह राशि वालों, नई योजना पर काम करेंगे, कार्यप्रणाली में सुधार आएगा, तनाव मुक्त रहेंगे, कड़ी मेहनत करेंगे। परिजनों की अनदेखी से कुछ दुखी जरूर हो सकते हैं। पिता के साथ समय बिताएंगे। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, रोली से मस्तक पर तिलक करें। बात करेंगे छठी राशि कन्या यानी वर्गों की। कन्या राशि वालों, नए लोगों से सोच समझकर ही दोस्ती करें। कारोबार में निवेश से लाभ हो सकता है, पिता से सहयोग मिलेगा। दुर्घटना के योग हैं, वाद विवाद ना करें, बचें उससे। धर्म कर्म में रुचि रहेगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, किसी धर्मस्थल में लाल फूल चढ़ाएं। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की। तुला राशि वालों, आलस्य हावी रहेगा, वाद विवाद से आपको बचना होगा। अति विश्वास यानी कि ओवर कॉन्फिडेंस से हानि हो सकती है। वाहन के प्रयोग में सावधानी बरतें, अध्यात्म से जुड़े रहेंगे। किसी दोस्त की सलाह आपके लिए फायदेमंद रहेगी। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, लाल पेन से हानि लिखकर पर्स में रखें। बात करते हैं आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। वृश्चिक राशि वालों, आत्मसम्मान को जो है ना ठेस पहुंच सकती है। भाषा और गुस्से पर आपको काबू रखना होगा। कामकाज में बाधाएं आ सकती हैं। मकान बदलने की योजना बनाएंगे। यात्रा अगर आप कर रहे हैं तो वो सफल रहेगी, दाम्पत्य सुख मिलेगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें वृश्चिक राशि वालों, किसी वृद्ध भिखारी को, बूढ़े भिखारी को खजूर दान दीजिए। बात करते हैं नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। धनु राशि वालों, करियर के प्रति ईमानदार रहें, बहुत अच्छा रहेगा, आगे बढ़ेंगे। संपत्ति के बड़े सौदों से लाभ के योग नजर आते हैं। कारोबार में उन्नति होगी। निवेश जो है वो लाभदायक रहेगा। थकान रहेगी कुछ। पारिवारिक रिश्ते हैं कुछ मजदूर मजबूत होंगे। एक विशेष ज़रूर काम करें, किसी धर्मस्थल में अंजीर का प्रसाद चढ़ाएं, सब कुछ बढ़िया रहेगा। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की। मकर राशि वालों, बहुत सोच समझकर ही निवेश करें। व्यापार में हानि की संभावना है। समय के परिवर्तन से राहत महसूस करेंगे। छात्रों को सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है। स्वादिष्ट भोजन का आनंद मिलेगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, कोई लाल फूल पानी में बहा दीजिए। बात करेंगे ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की। एक्वेरियस कुंभ राशि, सफलता के लिए कड़े प्रयास करने पड़ेंगे आपको। शुभ समाचार मिलेगा, बुलंद हौसलों से ही उन्नति मिलेगी। वाद विवाद से आपको बचना होगा। माता पिता की सेहत बिगड़ने के योग हैं, थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा। और एक विशेष काम करें, गुलाब के इत्र का इस्तेमाल करें।
बात करते हैं बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की। मीन राशि वालों, कारोबार में आर्थिक विवाद के योग हैं। गलती के कारण बने बनाए आपके काम जो हैं वो बिगड़ सकते हैं। बातचीत से कार्य सिद्धि मिलने के योग हैं। सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, धन लाभ भी होगा। एक छोटा सा उपाय ज़रूर करें, किसी गरीब को राजमा दान करें, सब कुछ अच्छा होगा आपके साथ में। तो दोस्तों, अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो गंभीर बीमारियों से आपको मुक्ति दिलाएगा। मघा श्राद्ध है, मघा नक्षत्र है, मुदगर योग बन रहा है, ऐसे में करें ये विशेष उपाय। क्या करें आप? बरगद के बारह पत्ते लेने हैं आपको और उस पर लाल चंदन लगाकर भगवान श्री हरि पर चढ़ाना है, क्योंकि मघा श्राद्ध के जो स्वामी कहे जाते हैं मघा नक्षत्र के, उसमें श्री हरि के पूजन का विधान है। तो श्री हरि जो विष्णु का ही एक स्वरूप है, उन्हें ही विष्णु को ही श्री हरि कहते हैं। तो क्या करें आप, और ये जो चढ़े हुए पत्ते हैं जो आपने श्री हरि पर चढ़ाए हैं, इन पत्तों को पितृगण के निमित्त जल प्रवाह कर दीजिए उन पर चढ़ाकर, और एक विशेष मंत्र का जाप कीजिए, हरिओम तत्सत। इस मंत्र का जाप करें, हरिओम तत्सत। आश्वस्त करता हूं, गंभीर से गंभीर बीमारी भी जो है उससे आपको मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। जाने से पहले आपको ज़रूर कहूँगा कि ये चैनल आपका है, आपके लिए, आप इसका मूल कारण है, इसलिए इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं, शेयर ज़रूर करें, ताकि आपके जीवन में सुख समृद्धि और सौभाग्य आए और शेयर देखने वाले के जीवन से दुख, दुर्भाग्य और दरिद्रता दूर हो। इजाज़त दीजिए इस उम्मीद के साथ में कि हम सभी का आने वाला भविष्य उज्जवल और सुंदर होगा। नमस्कार, नमः शिवाय।